बाइस सारे दर्शकान पवन मलिक मोखरा की आजोड कर रामरामूर नमस्ते मेरे हाथ में बहुत सारी आईडी और हैं जो अन्य मेरे साती चैनल हैं वो सारे मेरे साथ जुड़ रहे हैं दाया नैशनल न्यूज जसी प्रोडेक्शन अभी मन्यू मुवीज और अपने लोग सकत नाम है बागबान आशरम और हमारी बेहन जो छोटी बेहन है अन्सुल वो यहां की डारेक्टर है और यह जो सक्स हमारे साथ बैठा है यह वो सक्स है जिसकी मैं आप लोगों को जानकारी देना चाहूंगा जो कल से एक वीडियो वाइरल और यह जो पिछले कई सालों से ना दिये बुखे तशाए एक ही कमरे में रख्या करता है कमरे में अभी अभी मैं जाका हूँ वीडियो आप लोगों के सामने होगी उसमें ऐसा हाल था जैसे वहीं वो कमरा कद्दे भी गिर शका है अगर तेज बारिस या अंधी तुफान आ जाओ तो डेफनेटली वो सवाल खुले कोश्चन आउटपूट किये जांगे पहले तो वही अनील तुए है पका रामरमी के लाइक तो है नहीं कोई रामरमी नहीं तो भी मैं एक बात कहना चाओंगा कितना पढ़ रहा है पढ़ तो पढ़ने कोने पाँ जी मैं तो जी तीशरी भी फास कुने कर रहा अच्छा मिस्तरी है चनाई का काम करे रहा है और कर लिए यह पात बता हो जो यह बच्चे आपके अपना खुण नहीं है मेरा रहा है मत बल्ले नें प्रक्राइब हैं कोई अपने बच्चों को बेडियों से बांज के रखता है जो आपने जिस तरीके से उनको बुखर क्या आपके घर के अंदर जो माँ है कुलाडी आपके गरीब्य कोई बुराई नहीं गरीब हो सकता है गरीब से हमें कोई प्रभ्लम नी यह गरीब है जायसे खेलन जाते हैं, खेलन की कोई रुकाव्ट नी, खेल ले पाफ गेंड उंएम पास आता हैं उपाइज समार अगर चिह को बाता है zer बहुत सम्ज़ाएका भी पाछाय है नामना बांदें जी और रही बात जी चार पांच साल की ऐसी बात नहीं है जी जो एक जो जोड़ा के है जी दन्नु जी बढ़ना तो बंदरा से इफ मैं ले डेड़ी भी ने शी और छोटना इब जी ताजिय बात से मैं ले इसे ने भी एक जनक कर दीथ जी यो उस दिन तो मं जमाजूडी का तो गिड़े कुण जी में बच्चे बीड़ी पिवा इसमेरे बांद है आपने बच्चे बीड़ी पिवा हैं चोरी करें मत्वल जी कोई भी बीड़ी पीनी भी शिक्टा है जी बारक कोई मेंट आप लोग दारूपी तो ना ना जी और फाप यह सब्सक्राइ एक को बच्चे बच्चे सब्सक्राइब करें राती होई श्टा है उसके बच्रेकर नकिने में यह जी कूछ दिनों educ है एक यह बिने और अटे हो प्रफिन जाके और प्रफिन जाके और फैकते हो वह पुर्डी आप लोगों को दिखेगी जहां पौटी रखी है वह जो पौटी होती है वह बालती में उसको बार डाल के आती है अन्सुल बहन वहां गई थी तो अन्सुल बहन ने हमें बताया कि तीन साल के बच्चे को जो सबसे चुटा है उसको भी आपने पैर में रसी से बांद रखी थी और इतनी दूरी की वह रसी दी के मैंगेट तक आ जावे और बस तो बाई सब तीन साल का बच्चा बीड़ी पी कि लोग आव है जी गराई जोड़ा जिए नमिकतने मारूं मेरा इसा मन कर रहा है तूनों बताते ने तीन साल का क्यों बांदा तीन साल का मनने बैंद जी इंता जी अधा या तो इसकी मुमी बैंद दे जी जी योदी दो दो बच्चे निजी छोटे बच्चे दो शारा काम आरतनों बताया भाई वे बालक चोरी करी उनने लेकिन पुख्या न करी चार चार दन पाँब्चों गो खाय हो जाया गरता इसलिए वट पीरादी सर्ण भाई अजिन बचों को तीन दन खाना नि मिलेंगा अरे वह चोरी करेंगे उनको के बेरा तो खाने के लिए अरे तेरा जाय कितने बार बनाते हो जाय कितने बार बनाते हो जाय किवाल जो जो तो इस आप यहां धूद कितने पासका भी लिया हुआ जी दो बार बनावा जी कदे को आजे तो जी और भी भालतू बने जी है आपके बच्चे अंदर बैठे हैं कैचो पुछों है परोशियों की वीडियो पिछली वीडियो मा लोग देख लिया होगा आप जिस मान पाड़े होना आपकी चाची ने हम उससे मिलके आए आपके चाचा सबने एक बात कई है कि वह बच्चे ने एक दो बार कुछ चोटी मोटी हरकते की हैं लेकिन क्योंकि है रीजन यही है बूक दो से तीन दिन वह बच्चे बूखे रहेंगे तो चोरी भी करेंगे और सबसे बड़ी गलती अगर तेरे बसके नहीं थे बच्चे पाड़ने तो पांच-पांचा की रेल बनानी जरूरी थी कि अब तु गरीबी का बाना लगा है यह अब इमोशनली ब्लेक मेल करना चाहता है गरीबी दिखा के बात गरीबी की नहीं है हम गरीबों के साथ हैं हमेशा रहेंगे आज भी एक गरीब परिवार की मदद की वीडियो बना के आ अबना जाने पिड़ें लुट इस गरीब यह एक गुणा नहीं है व्याट शताना बांध गरकना उत्पृण करना ये बहुत बड़े गुणा है अपनी डियांग मर्कि ना जी बिंड़ेण उसके अंदर अम ना ये अ बताओं कोई बात पूंद यह क्या कहना चाहेगा मैं बता देता हूं यह अपनी वाइप के उपर शक करता है अवे जंबंद होने के लगाता है मेरी वाइप मेरे फ्लाने पुड़ोशी से बोली मलब इसके मन में बस यह डाउट है जैसा इंसान वैसी सोच इसके अंदर यही ह प्रफित में बिटे मार के वह इसने खुद हाए तोड़ी थी ना ऑपरेशन और रहें ना पैर में राट जल रहे ना उन बच्चों ने क्या वह बच्चे वह कहीं बाहर जार के कुछ उल्टे काम करते हैं वह बच्चे भी किसी लड़की को देखते हैं या वह किसी को छेड वक्ति तेयों के और लुए कि शांब नहीं टो पैर को ना करें इसलिए तोना पने बत्चा ही प्यार को ना करता करा है पिट्टेगा मारा उनको बेलता तो इब्वे बंदे थी थोड़े दनो एहर ना मेले मने नू बंदे बहें सारी उमर बंदे रहुगे आप यह गरमे लेटनी फोल होगी बतारे गड़ा बर गया है तो बार फेंडने में जंगल में लोग ओपन जाते होंगा ना यानिके प्लो आपके सारी वीडियो पढ़ी है सब्सक्राइब करें अनृटे वह अविए दूसरी बात जो इसके घर के बिलकुल साथवाला गर बिलकुल टचवाड़े जो साम बराबर बराबर वाड़े गर हैं वो इसकी क्षुद की चाचिताई है वो ये कमें हैं ऐसे इनसान की हम सूर पूरी बाल में कलोनी इसके खिलाब खड़ी है, एक आदमी तो इसकी साइड हो, कोई एक सिंगल आदमी, छोटे बच्चे से लेके बड़े तक हर आदमी की यही पुकार, यह ज़ेल में चाहना चाहिए। भाईयो फिलाल, हाल फिलाल बरवाड़ा आसरम में है, ठीक है, यहाँ अनाथ आसरम में है, आसरम का नाम एक बार फिर बता दू, बागबान आसरम में है, आओ, परशासन से मेरी गवार इसको जेल में डालो, इसकी सजा जेल है, पडोसी क्या कह रहे हैं, एक बात बता हूँ अंदर रहेंगे एक पड़ोसी से मैंने बात करी क्या आपने पहले नहीं दिख़् था यह इस तरह से आलोर है तो वह कह रहा है कि हमने तो यही नहीं मालुम था इस घर के अंदर आदमी रहे हैं बच्चे रहे हैं खंडर मैसूस हो रहा है वह खंडर ही है एक कमरा है और वह ख सजा मिलने चाहिए यह वही टोटल मेडिया करम के और किसी भी समाज के आदमी से आप कोमेंट करके बता दू हां बता वहीं केतना सजा मिलनी चाहे कि सजा to जो करें मिलने भी चाहें जी पुलिशा होगे आप उनके साथ बैठ गया ऑपने अपने दोसी मननों नहीं सुलो ओ अखम बंद रखो दे ना ना जी बस बैंद लीए मैं काना बंद लीने वैं व्यार आप ली तूप्वाग ली जी गुमा था॓ंगि अच्टा वी बच्च बंद दो रखे थे हा या मतलब बच्चों को सुधारने का जो तरीका है वो बेल बांदना नहीं है मैं आपको बात करना चाहूंगा और यह मेरी नजर में पर्सनली मेरी नजर में यह एक नमबर का अवल दर्जे का संकी आदमी है और एक जैसे साइको जिसको मैं कह सकता हूँ साइको टाइप का मुझरिम है और इसको सजा बाई पक्की मिलनी चाहिए यह मैं कहूं हूँ यह जो बहन है अनसुल यह जो अपना आसरम चला रही है बागबान आसरम नहीं बस्टेंड के पास में बुरवाला में यह सारे बच्चे अब इसके पास है और इनके मां भी इनके पास है तो इसको तो जेल पक्का जाना है होगा लेकिन बागी बच्चे कहां जाएंगी हंची इदर ही रखूँगी मैं मैंने तो सोच रख है पांचे साल तक आराम से रहेंगे फिर इनका घर्भी बनवाने कोशिश करेंगे गाउवालों की हेल्प से लेकिन बहने कियां भी एक बात है हंची आपको भी हम मालो वीकली या बीच में हम मैंसे कोई भी भाई आपके चुटके दूसरे चुबल में ना जाएं एक जिल से निकलके वह बात नहीं होगे आश्मान से टपका और खजूर पेटका तो ऐसा भी नहीं होना चीए और यह जो भेहन है अब तक तो भाई ठीक ठीक और साबसुतरी सुद्धी लग रही है कल ना एगर भाईस में भी कोई बदला वाजा इंसान का पता नहीं लेकिन वहन हमारी आपसे बस यहीं उमिद रहेगी कि अपने जो अपने भी जो हाँ यस बोला है हर चीज के लिए जो आप उस पे खरे उतरो बिल्कुल सर जी थेंक्यू कई बाते ऐसी होती है कि ग्राम पंचायत की भी दाब पढ़ जात पंचायत कैते कि इनका घर बनवाएंगे यह जेल में जाएगा तो अगर पंचायत इनकी पढ़ाई लिखाई का सारा कुछ खर्च देगी तो मैं भीज़ूगी यह और बड़ी बात आगी है क्योंकि एक बार तो मानलो इनका घर भी बन जाओगा हम लोग एक ही बार इनके लिए पैसे कटे करके एक रूम और एक लेटरिंग बातरूम मतलब एक किचन बनवा भी देंगे लेकिन पांच-पांच बच्चे और एक महिला यानिके छे और द पांचिक रोगी मैं माल सकता हूं इसको क्योंकि एक साइको है कल नहीं कुछ भी कर देगा तो कौन जम्मेवार होगा वहां एक दो कमरा और जो किचन बातरूम के विवस्ता हम भी करवा देंगे बच्चे जो है वो बाहर मतलब जो जाते दे दो मांगने जाते दे जैसे तैसे उनका पेट बर जाव है क्योंकि वो बुख्य रहते थे चोरी भी की की यह सच है नो हजार रुपे की चोरी दो बेटों ने की है उसके उन्होंने हाँ भी बरिये उसके लिए खाने का समालने का थे बुख्या न करी थी और साइद वो चोर बन भी जाते इसमें कोई डाउट नहीं है अगर वो इस तरह से रहते तो उनका जो रहन सेंज इस तरीके से चल रह बूख पता नहीं क्या कराइम करवा देती अब जो इसने जैसे बाहना एक मिनिट में बना दिया कि मैं गरीब हूं अब मैं क्या करूं ये बिलकुल मतलब ऐसी इस्तिति उन बच्चों के साथ होती कल वो भी कराइम करते और वो भी यही बाहना बनाते कि हम तो बुख्य थे अमने इसलिए ये सब कर दिया क्यों बई जी मेरी बास सुनो मेरता तो जो गलती होनी थी जी वेगी इवता में मार ओर चा छोड़ो जी मैं तो सचाई कहूंगा मेरे बच्चे कदे किसे का मांगन निगए मैं खूद मांगन भी गया होगा जी बच्चे कदे मैं के लाई जी अब पुलिस बुला रखी है और पुलिस आपको लेके जाओगी आपके बच्चे अनाथासरम में रहोंगे यहीं ठीक है अब आप के उपर जो एक्ट जो भी सजा आपको मिलेगी वो परशासन देगा गवर्मेंट देगी कोट देगा रही बात बच्चोंगी बच्चे बह आशरम में रहेंगे बरवाड़ा आशरम में और बागबान आशरम है यह नए बस्टेंट के पास तो भाई मैं एक सबसे जो रिक्वेस्ट करना चाहँगा जो भी इन वीडियो को देख रहे हैं जितने भी चैनल्स पर यह वीडियो जा रही हैं बागबान आशरम में यह ज से काम करती रहो सारे वाया बाई कहेंगे इस इन यह जो वीडियो जैनल पर जादा से जादा से जादा से जह कर दो और इस सेतान को सजा दिलाने में सब मतलब एक साथ एक जुट हो जाओ यह धिखने में मासुम लग रहा है लेकिन यह मासुम है नहीं कदेक उन्हों सोचो सारे वे तो इसको सथाब्ंति के मिलने जाए वीडियोवने ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से शेयर कर दो जैअरीना जैन वय्लाइनवी